नमस्का दोस्ता आप सभी को टिक्नो जैनित्वकॉम के एक नए वीडियो में सो आगा थे दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे रियल्मी 3 प्रो के बारे में जी हाँ दोस्तो आप सभी को मालूम है मैंने पिसले वीडियो में एक रियल्मी 3 प्रो का स्पेक्टेट स्पेस हो जाता है तो उस वीडियो में अगर आपने नहीं देखा तो पर आई बटन पर देख सकते हैं तो आप पूरा नया से शुरू कर सकते इस वीडियो में तो एहीं पर आपको बताने वाला हूं रियल्मी 3 के बारे में और यह रियल्मी 3 प्रो कर इंडिया के अंदर लॉंच किया गया अगले मार्ट 15 को यह इंडिया में अवलेबल किया जागा आप उसके बाद ऑनलाय खरीत पाएंगे फलिपकट के साथ realize को लाबरेशन किया तो आपको फलिपकट का ऊपर रियल्मी 3 प्रो का सेल मिल जाएगी बस एक फ्लास्यल ना हो रेडमी जैसे वहीं पर बड़ी दिक्कात आती है तो आपको बताते रियल मी 3 प्रो के बारे में जो की रेडमी Note 7 को kill करने वाला है एकदम मैं कहरा हूं kill करने वाला है उससे अच्छा फीचर सहीं पर आपको देखने को मिल रही है झाल झाल तो दोस्तों रियल्मी 3 प्रो एक में रेंज फोर ने जहां पर प्राइस स्टार्ट होता है 4GB और 64GB वेरियंट का 13,999 रुपीज जी हां दोस्तों नेक्ट जो वेरियंट है वो है 6GB और 64GB वेरियंट जहां पर कुछ भी प्राइस अभी तक लिख नहीं हुआ है और एक लास्ट वेरियंट है जहां पर आपको 6GB और 128GB का इंटार्ण स्टोरेज मिलती है जिसका प्राइस टका गया है 16,999 रुपीज जहां दोस्तों तो बड़िया प्राइस में एक बड़ा डील सामने आया Realme 3 Pro तो आपको पताते है Realme 3 Pro में तीन वेरियंट जैसे आपको पताया तीन वेरियंट देखने को मिलेगी और यही पर जो पॉसेसर मिलने वाला है वो है Qualcomm 710 पहले बार एक 14,000 के अंदर आपको Qualcomm 700 सीरीज का कोई भी पॉसेर आपको दिखने को मिल रही है पिसले बार जो Redmi Note 7 Pro में आपको दिया गया था 675 पॉसेर जो की थोड़ा पुराना पॉसेसर है as compared to Qualcomm 710 Qualcomm 710 में आपको बड़िया perseverance मिल जाती है फॉंट्रेयर गेम का भी support मिल जाती है एक ऐसा फोन होने वाले 14,000 के अंदर जहां पे आपको आपको बता दे जोई एहिंपर रहा रहाता है वह बड़्या जो चेपयोई वह बिल टू जहाता है एसक्पार में आपको 600 सिलीज 675 जो Redmi Note 7 Pro में आपको यूश किया गया है उससे अच्छा जो ग्राफिक्स एहीं पर Realme 3 Pro में आपको देखने को मिलेगी तो Realme 3 Pro में आपको 6.3 इंच का Full HD Plus डिस्प्ले मिल जाती है जो कि एक IPS डिस्प्ले गोरिला ग्लास का सपोर्ट दिया गया है और इंपर डिस्प्ले में आपको कौन-कौन से फीचर्स मिलती है वो बता दाओ डिस्प्ले में आपको Blue Light Filter, Color Management, Color Temperature Management सारे फीचर्स मिल जाती है और इंपर डिस्प्ले का जो रिजुशन है वो बढ़िया दिया गया है ताकि आपको एक बढ़िया जो फोटो या फिर जब आप कोई भी फोटो लेंगे कोई भी कैमेरा से अपने कोई भी पिक्चर लेना चाहेंगे तो वो बढ़िया रिजूशन पर आपको संसर पीछ Signal में देर्ल कामेरा भाची मेंieza का में Lea नेकर आडίο हो ता क्या आपको और भी बधिक्शे अच्छा ऑन्कों सर्थ में help करें तो उसके बाद नहीं पर जो आपर्चार मिलती है जो 16 MP का है वहीं पर आपको f1.7 का अपर्चार मिलती है एंजो 5 MP का हुई पर आपको f2.4 का अपर्चार मिलती है 1 by 2.6 inch का sensor size use किया गया है dual pixel fast focusing को यूस किया गया मतलब जब आप कोई भी picture लेने की कोशिश करेंगे focus करेंगे tap to focus करेंगे आपको बहुत ही fast focus होने वाला है उसके बाद आपको इंपर night mode, ultra HD mode, chrome boost and portrait mode, expert mode, HDR mode अच्छे से मिल जाती है रियल्मी 3 pro में और इंग आपको बता दू जो 3 pro में जो camera यूज किया गया है, जो sensor यूज किया गया है, वर्टिकली यूज किया गया है, मतलब जो main sensor है, वो उपर है 16 megapixel लगा, और जो नीचे है, वो 5 megapixel का आपको depth sensor है, और वो ही पे camera पे आपको एक chrome finish मिल जाएगी, chrome finish दिया गया है, ताकि camera दिखने में बरिया लागे पीछे, और camera थोड़ा बहाट किया हुआ है, लेकिन मैं जितना समाझता हूँ, अगर आप कोई भी dex में realme 3 pro रखेंगे, तो वही पे आपको camera जो है, वो dex को touch करेंगा, उसमें साइद scratch आ सकता है, अगर आपको flip cover यूज करेंग जो को एक बढ़िया लुकिंग दिया गया है, पीछे के तरफ बिल्कुली क्लॉसे finish मिलती है, हलका texture यूज किया गया है, ताकि आपको दिखने में बढ़िया लगे, और Redmi Note 7 Pro में जो आपको कमिया थी, मतलब जो scratch आने की problem थी, या फिर जो side में कुछ border line नहीं दिया गया था लेकिन इसमें इस बार Redmi 3 Pro में वो चीज यूज किया गया है, जहां पर आपको थोरा chrome finish मिल जाती है, दिखने में अच्छा लगया और आपको हाथ में लेने में भी बहुत मजा लगया, इस चीज को ध्यान में रखा गया है, उपर आपको लगवां 90% का screen to body ratio मिल जाती है, ब artificial intelligent phone camera दिया गया है, जो के 25MP का phone camera दिया गया है, f2.0 aperture के साथ, 1 by 2.8 sensor size हैं भी यूज किया गया, 4 in 1 pixel मतलब वहीं पर 4 in 1 pixel का भी technology यूज किया गया, बढ़िया आपको एक selfie तेक्निकों मिलेगी, इस phone में 25MP का phone camera से, इसके अलबाँ जो वीडियो recording होता है, वहीं पर आपको 4 के के आप video recording support करते है, 30fps में, 180p in 30fps, then 720p in 30fps, तो आपको 4K, 180p and 720p का video support मिलती है, realme 3 pro में, इसके अलबाँ आपको slow motion का option दिया गया है, 960fps पर and full HD में आपको slow motion का भी option दिया गया है, 120fps में, इसके अलबाँ कैमेरा पे आपको EIS का technology मिल जाती है, time lapse का option मिल जाती है, AI beautification, HDR, AI facial unlock भी दिया गया है, मतलब face unlock दिया गया है, इसके अलबाँ आपको fingerprint sensor मिल जाती है, पेछी की तरफ, okay, तो camera के बारे में आपको details मैंने बता पाए, उसके बाद जो एहीं पर मुझे कमी लगी है phone पे, phone पे तो सब कुछ बता दिया, आपको RAM, processor, camera, display, सब बता दिया, लेकिन जो कमी लगी है phone पे, वो है charger point, यहां दोस्त, एहीं पे वही जो पुराना वाला micro USB यूस के आगया है, phone बहुत ही बड़ी है, बस USB type हो जाता न, तो मतलब जो ना पसंद करती इस phone, कोई भी आगर ना पसंद करेगा realme 3 pro को, तो एक ही करन होगा, कि उसका micro USB charger point दिया बस इसको अगर हटा देते, इसको अगर USB type C कर देते, realme, तो मज़ा आ जाता है, और एक चीज़ बता दे, realme actually oppo का ही सब brand है, मतलब realme को back किया है oppo, पहला ऐसे ही था, जब realme launch हुआ था, लेकिन उसके बाद realme, खुद का एक अलग company बनाया, और वो यह जो product है, आप ही connection नहीं है, लेकिन यहीं पे दो चीज़ oppo से लिया गया है, वो है fast charging technology and second software, यहीं पे realme 3 pro में जो software आपको मिलती है, वो है color OS का software मिलती है, जो oppo में आपको मिलती है, हाला कि यहीं पे आपको updated badge और Android Pie के उपर 9.0 के उपर यह आपको दिया जारा है realme 3 pro में, और यहीं पे जो fast charging है, जो oppo में मिलती है, VWC 3.0 version यहीं पे realme 3 pro में आपको मिलने वाला है, जो बड़िया चीज है, लेकिन जो oppo पहले back करता था, realme को push करता था आगे जाने में, वो अभी भी कर रहा है, लेकिन हाला कि realme कहता है कि, मतलब यह सही है, realme अभी एक stand-alone एक खुद का company है, एक अलग company है, oppo अलग company है, realme अलग company है, यहनों के बीच में कोई भी financial या फिर कोई भी push आप नहीं है, फिर भी oppo से realme यह चीज लेता है, कौन-कौन सा, एक तो fast charging और एक software, मुझे लगता है, इस software को realme को कुद का develop करना चाहिए, क्योंकि oppo का software interface होता है, मुझे उतना attractive नहीं नोकिया का जो stock android का जो इतना चाहदा आपको attractive एक app drawer मिल जाती है, वही miss करता हो में यह skin वाले चीज में, MIUI हो, या फिर आपका color OS हो, या फिर जो भी हो, GenUI हो, Asus का, also स्फिर भी अच्छा है, या भी stock UI, stock जो android वो प्रूवाइट कर रहा है, बहुत ही बढ़ी आई, इस ची तो कोई बैन नहीं है, तो company क्यों इंडिया के लिए अलग से develop नहीं कर रहा है, यह हम सभी हम सारी user को request करना चाहिए, जब भी company कोई ऐसा survey करता है, तब यह point लाना चाहिए, कि आप हमारे लिए stock android दीजी, जब ऐसा कोई survey देखते है, तो फिर पर बताए stock android चाहिए, फोन प अच्छा, मतलब Google खुद बनाता है, गूगल का product अब खुद मालों ही, तो बताते हैं यहीं पे battery के बारे में, battery में आपको मिलते है, 4045 mAh का battery, जो की, मतलब दो दिन तक, यह रियल में का कहना है, दो दिन तक चलेगा, लेकिन मेरा मानना है, आपको बस एक दिन ही चलेगा, और थोड़ा आप moderate user है, तो आपको लगवग देट दिन 1.5 डेज आपको चल जाएगा, यहीं पे आपको fast charging मेल जाती है, 3.0 VWC 3.0 जो अपो से लिया हुआ है, मैंने पहले आपको पता है, और यहीं पे जो charging time है, यह आपको अगर आपका phone 15% charge है, तो उसे 50% charge करने में 30 मिन का time लगता है, ऐसा Realme का कहना है, हलां कि जब यह रियल वर्ल्ड में आएगा, तब हम test करेंगे, आपको बताएंगे, इहीं पे आपको connectivity का मामलों पे आपको dual SIM slot मिलती है, और आपको एक dedicated micro SD card slot मिलती है, dual SIM slot पे आपको dual 4G VOLT का support मिलती है, 4G का हर एक बैंड आपको इहीं प इहीं पे support मिलती है, इहीं पे आपको Wi-Fi का dual Wi-Fi band आपको support मिलती है, Bluetooth 5.0 दिया गया है, sensor के मामलों पे आपको e-compass, light sensor, proximity sensor, gravity sensor, and accelerometer sensor आपको इहीं पे दिया गया है, और इहीं पे चैसे आपको पता है, 4GV and 64GB and 6GV and 128GB का variant मिल रही है, और एक इहीं पे variant मिलेगी, जो कि यह 6G and 64GB variant का, आपको इह जो expandable microSD card, dedicated microSD card slot मिलती है, और आपको 256GB तर support मिल जाती है, color away 6.0, paste on 9.0, Android 9.0 आपको मिलती है, जैसे मैंने पहले बता है, आपको box के अंदर मिलीगी, एक handset, 5B, और इहीं पे और इक चीज़ आपको पता है, भूल गया, कि इसके साद रियल्मी 3 Pro, एक 13,999 रूपीस के अंदर एक ऐसा फोन है, जहां पे आपको 30W का charger दिया जा रहा है, जहां दोस्तों, यह मतलब अभी तर किसी फोन पे ऐसा दिया नहीं गया है, तो 14,000 में रियल्मी 3 Pro, एक ऐसा फोन है, जहां पे आपको welcome 700 series का processor मिल रही है, 710 processor, second चीज 4GB का RAM 60, 4GB का internal storage मिल र camera and 25MP का phone camera, और इस फोन पे आपको 30W का charger दिया जा रहा है, फास्ट चार्जिंग के साथ, और एहीं पे जो backdrop है, मुझे लगा है, वो है इस फोन पे आपको micro USB charger पॉइंट दिया गया है, एंद आपको color OS 6.0 दिया जा रहा है, Android 9.0 Pi के उपर, तो दोस्तों, आपको मैंने पता है, Realme 3 Pro के बारे में, review करके आपको बताया, phone का design के बारे में आपको बताया, phone का gami के बारे में आपको बताया, अच्छे चीज़ के बारे में बताया, वीडियो अगर अच्छा लगा है, तो ज़रूर लाइक कर दिना, शेयर कर दिना, अपने दोस्तों के साथ, चैनल को subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना. तो दोस्तों, आप मुझे बताना, आप क्या सोसते Realme 3 Pro के बारे में, कमेंट सेक्षन पर चरूर मुझसे बताएंगे. हम वेट करेंगा आपके व्यू का, और और नेक्स्ट कई वीडियो पे कुछ वीडियो पे आपका जो वीव है वहां महीं पे बताने की कोशिश करने है तो दोस्तों मिलते अगला वीडियो में एक नए आपडेट के साथ तब तक के लिए Be Healthy, Be Happy, Take Care, Bye-Bye